Hello friends, welcome to Vijay Home Kitchen. मैं आपकी दोस्त नैन्सी। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Oreo cake की रेसिपी। आज हम Eggless Oreo cake बनाएंगे with some tips and tricks. और अगर आप मेरी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ये केक बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी और बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो केक बनाने से पहले मैं यहाँ पे एक टिन को ग्रीस करके रखूँगी। ये मैं नॉर्मल जो हमारे कटोरदान वगैरह होते हैं मैं वही ले रही हूँ। उसमें मैंने ऑयल से ग्रीस कर दिया है उसको। और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करके इसे एक साइड रख लूँगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपका केक कभी ख़राब नहीं होगा। और एक साइड मैंने सॉल्ट डाल के कढ़ाई को भी प्रीहीट होने रख दिया था टेन मिनट्स के लिए हाई फ्लेम पे। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं अपनी। अब हम अपने वेट और ड्राई Ingredients की प्रिपरेशन करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कटोरी Curd लिया है। इसके अंदर मैं half teaspoon baking soda add करूँगी और इसे मिक्स करके एक साइड ऐसे ही रख दूँगी। इससे क्या होता है, केक में बहुत अच्छी फ्लफीनेस आती है और जो एग को रिप्लेस करता है वह यही है, एग का काम करता है ये हमारे केक में। तो अब मैं जो हमारे ड्राई Ingredients हैं उनको मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ कटोरी मैदा, के साथ डालूंगी हाफ टी स्पून इसके अंदर मैं baking soda, one teaspoon baking powder और मैं इसके अंदर ऐड करूंगी टू टेबल स्पून इसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा टेक्सचर आता है और टेस्ट आता है केक के अंदर, और जो सॉफ्टनेस है वो भी बहुत अच्छी आती है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह थोड़ा सा मिल्क एक्स्ट्रा ऐड कर लीजिएगा अपने केक के अंदर। इसके साथ मैंने सॉल्ट ऐड किया है। सॉल्ट भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है केक्स के अंदर। और इन्हें मैं मिक्स करके एक साइड रख दूंगी। अब मैं अपने वेट Ingredients को मिक्स करूंगी। वेट Ingredients के लिए यहाँ पे मैंने one fourth cup powdered sugar ली है। इसके साथ मैंने हाफ कप इसके अंदर रिफाइंड ऑयल लिया है और इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे वही Curd जो मैंने एक साइड रखी थी। और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी मिल्क। ये मैंने हाफ कप मिल्क लिया है इसके अंदर। और अगर आप मिल्क पाउडर ऐड नहीं कर रहे हैं तो आप मिल्क की क्वांटिटी थोड़ी सी इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसके साथ मैंने इसके अंदर वन टीस्पून ऐड किया है वनीला एसेंस और इन्हें मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए क्योंकि मैंने इसके अंदर पाउडर्ड शुगर ऐड की है। तो मैं बहुत अच्छे से इसे मिक्स करूँगी। और अब मैंने यहाँ पे ये ओरियो बिस्किट लिया है, क्योंकि हम Oreo cake बना रहे हैं तो ओरियो बिस्किट तो उसमें लगेगा। तो मैं इसको अब तोड़ लूँगी थोड़ा सा। अगर आप चाहें तो इसे ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, बट मुझे इसके मोटे मोटे पीसेज ही चाहिए अपने केक में, इस वजह से मैं इसे इस टाइप से तोड़ा है मैंने। और मैं हाथ से इसे तोड़ लूँगी इस टाइप से और इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसी वजह से मैंने शुगर भी थोड़ा कम ऐड करी है क्योंकि इसमें भी बहुत अच्छे से शुगर होती है और ये मैं केक में ऐड कर रही हूँ और इसकी क्रीम भी इसके साथ मैंने ऐड की है, तो केक में कहीं ना कहीं जो शुगर है वो बैलेंस हो जाती है। और अब मैं वेट Ingredients और ड्राई Ingredients को मिक्स कर लूँगी। और ये प्रोसेस आप बहुत ध्यान से करिएगा, मिक्स करते हुए ही आप इसमें ड्राई Ingredients ऐड करिएगा और बहुत हल्के हाथ से आप इसे मिक्स करिएगा, पर ये प्रोसेस आप थोड़ा जल्दी करिएगा। अब मैं इसके अंदर वन टीस्पून विनेगर ऐड करूंगी। विनेगर ऐड करना आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लफीनेस आता है हमारे केक में और बहुत ही अच्छा टेक्सचर भी आता है केक में। और अब मैं इसे उसी जो मैंने ग्रीस करके रखा था अपना टिन, उसके अंदर ट्रांसफ़र कर दूंगी। आप केक किसी भी जो भी आप टिन यूज़ करना चाहते हैं उसे पहले ही ग्रीस करके रखिएगा। और अब मैं इसे थोड़ा सा टैप करूँगी और इसे जो हमारे ओरियो बिस्किट है उसके साथ डेकोरेट करूँगी। इस टाइप से अगर आप केक को डेकोरेट कर लेते हैं तो इसके ऊपर आपको कोई भी आइसिंग वगैरह करने की नीड नहीं होती है। और इसे मैं प्री हीटेड कढ़ाई के अंदर पैंतालीस मिनट्स के लिए बेक करूँगी मीडियम फ्लेम पे। टाइम का आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, बीस मिनट से पहले आप अपने केक को बिल्कुल भी ओपन करके मत देखिएगा। और हैवी वेट मैंने इसके अंदर रख दिया है और अब आपको मैं पैंतालीस मिनट्स के बाद ही केक दिखाऊंगी अपना। इसे टोटल टाइम पैंतालीस से पचास मिनट लगे थे। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप जो मैंने आपको पहले भी बताया, बीस मिनट से पहले आप केक खोल के बिल्कुल भी मत देखिएगा। देखिए पैंतालीस मिनट्स हो गए थे और अब मैं आपको केक ओपन करके भी दिखा देती हूँ। देख रहे हैं आप कितना फ्लफ़ी केक बना है ये और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट केक बना था। नाइफ़ से मैं इसे चेक भी कर लेती हूँ एक बार। ये देखिए नाइफ़ हमारा बिल्कुल क्लियर निकला है, केक हमारा बिल्कुल पूरी तरीके से तैयार है। और अब मैं इसे एक साइड रख दूँगी ठंडा होने के लिए। ये देखिए मैंने इसे रख दिया था हाफ एन आवर के लिए एक साइड ठंडा होने के लिए। अगर ज़्यादा गर्मी है तो आप इसे फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं। और अब मैं इसके कॉर्नर्स को स्क्रैच कर लूँगी और इसे डीमोल्ड कर लूँगी। और हाँ, अगर आप मेरी रेसिपी पसंद करते हैं, आपको अच्छी लगती है, आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़। तो ये देखिए इसे मैं डीमोल्ड कर लूँगी और डीमोल्ड करने का बहुत इजी होता है केक्स को। ये देखिए बिल्कुल क्लियर हमारी टिन निकली है और हमारा केक देख रहे हैं आप कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही टेस्टी ये केक बनता है। आप ये केक ट्राई ज़रूर करिएगा एक बार। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक भी करिएगा और इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। और मैं आपको इसको कट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने आराम से ये कट हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। Eggless cake भी हमारा बिल्कुल ही एग वाले केक की तरह ही फ्लफ़ी और टेस्टी बनता है। ये देखिए केक तो हमारा पूरी तरीके से तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। मिलती हूँ अब मैं आपसे और अच्छी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।